Hey guys, this is Om and welcome to Civil Raja, your gateway to future. So guys, आज के सेशन में हम लोग सीखने वाले हैं कि किस तरीके से हम लोग वन वे स्लैब का मैनुअल डिजाइन करते हैं। तो ये सब कुछ करने वाला हूं मैं एक्सेल के ऊपर, और एक्सेल पे करने की जगह आप चाहे तो इसको वर्ड पे भी कर सकते हैं। लेकिन क्या होता है कि अगर आप वर्ड पे या फिर पेन पेपर लेके ऐसा करने जाओगे तो उसमें आपको जितनी बार भी जितने स्लैब होंगे उन सब का अलग अलग तरीके से डिजाइन करना पड़ेगा। और यही चीज अगर आप एक्सेल में करते हो तो आप एक बार अपना फॉर्मेट बना लेते हैं और उसके बाद आपको बस वैल्यू चेंज करनी होती है और आपका डिजाइन जो है वो सक्सेसफुली हो जाता है। तो आपको बार बार उतने कैलकुलेशंस नहीं करने पड़ते हैं, टायरिंग कैलकुलेशन से आप काफी हद तक बच जाते हो। इसलिए एक्सेल का होना काफी जरूरी होता है, लेकिन उससे पहले आपको मैनुअल डिजाइन जो है वो सीखना होता है। तो मैं ये अज्यूम कर रहा हूँ कि आपने अपने कॉलेज के टाइम में वन वे स्लैब का जो मैनुअल डिजाइन है वो सीख लिया होगा। अगर आपने नहीं सीखा है तो आप पेन पेपर पे करना चाहते हो, कैलकुलेटर वगैरह की हेल्प से करना चाहते हो तो वो भी सीखना है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। हालांकि मैंने अपने एक्सेल को उतना ही डिटेल्ड बनाया है जितना कि मैं नॉर्मली अपने पेन पेपर पे डिजाइन करने के टाइम रखता हूँ। तो ले चलता हूँ मैं आपको अपने स्क्रीन के ऊपर और आपको मैं दिखाता हूँ कि किस तरीके से हमारा वन वे स्लैब का मैनुअल डिजाइन होता है। तो मैंने ये जो एग्जाम्पल लिया है वो एक बुक से ही लिया है जिसमें कि मुझे दिया गया था कि आपको एक स्लैब का डिजाइन करना है जो कि वन वे स्लैब होगा और वो सिंपली सपोर्टेड स्लैब है। उसके बाद उसका जो लेंथ है वो 7.5 मीटर है और विड्थ जो है वो 3.5 मीटर है। साथ ही साथ उसमें यूज करना था M20 grade of concrete और Fe415 grade of steel. तो उसके बेसिस पे मैंने इस पूरे excel sheet को बनाया है। लेकिन अब हम लोग थोड़ा सा इसको प्रैक्टिकली कैसे करते हैं वो सारी चीजें भी देखेंगे। तो लेट से हम लोग स्लैब का जो साइज है वो सेम रखते हैं कि 3.5 मीटर बाई आपका 7.5 मीटर है। तो उसको सबसे पहले क्या कर लेता हो, एमएम में कन्वर्ट कर लेना होता है, क्योंकि ये बहुत जगह आपको एमएम में रेशियोज को देना होता है। वैसे आपको कुछ कुछ जगह पे कैलकुलेशन में उसको आप मीटर्स में रखना चाहते हो तो वो भी रख सकते हो। तो बेसिकली मीटर्स में ही कैलकुलेशन होता है। तो सबसे पहले क्या होता है कि हमारा जो है लॉन्गर लेंथ होता है 7500 और शॉर्टर लेंथ हो जाता है 3500। ये एमएम में मैंने कन्वर्ट कर लिया। उसके बाद निकालनी होती है हमें रेशियो कि भाई अगर आपका वन वे स्लैब है या टू वे स्लैब है तो किस बेसिस पे डिजाइन होगा। तो उसके लिए हम लोग करते हैं L Y by L X, यानी कि longer length by shorter length. तो उसके बाद ये जो डिवीजन का रेशियो आता है वो यहाँ पे आ रहा है 2.14। सपोज आपका यहाँ पे कुछ और होता, लेट से यहाँ पे हो जाता 4 मीटर, तो 4000 मीटर कर लेते हैं। ओके, लेट से इसको हम लोग कर देते हैं 4000 मीटर, तो 4000 mm यानी कि 4 मीटर बाई 3.5 मीटर। तो आपको दिख रहा है कि यहाँ पे हो गया 1.14 का रेशियो, यानी कि longer length divided by shorter length कितना हो गया 1.14। तो ये जो है वो 2 से कम है, तो ये हो जाएगा हमारा टू वे स्लैब। तो टू वे स्लैब क्या हो जाता है, जब आपका जो ये रेशियो है वो लाइक टू या टू से कम होगा तो वो टू वे स्लैब हो जाएगा। जब ये रेशियो हमारा जो L Y by L X का रेशियो है ये हमारा टू से ज्यादा हो जाता है, यानी कि ग्रेटर देन टू आ जाता है, तो हो जाता है वन वे स्लैब, जैसे कि अभी हमारे केस में हो जाएगा ये वन वे स्लैब। और आज के सेशन में हम लोग वन वे स्लैब ही करने वाले हैं। उसके बाद आ जाता है इम्पोज्ड लोड। तो मैं इसको थोड़ा प्रैक्टिकल अप्रोच दे देता हूँ, क्योंकि बुक के हिसाब से तो मैंने बना दिया है, लेकिन प्रैक्टिकली क्या-क्या चीजें होती है उसके हिसाब से काम करते हैं हम। तो ये एक रेसिडेंशियल बिल्डिंग में से लिया गया है हमें, तो इसको हम लोग कर लेंगे कि प्रैक्टिकली देखें तो इम्पोज लोड हो गया हमारा कितना, फाइव यहाँ पे दिया हुआ है, तो फाइव हो जाता है। हमारे पास कमर्शियल बिल्डिंग्स होते हैं तो वहाँ पे कुछ स्लैब्स में हम लोग को फाइव देना होता है। अलग अलग जगह पे कंसिडरेशन है, उसके लिए आपको लाइव लोड की कोड को अच्छे से पढ़ना होगा, जो इम्पोज लोड का कोड है हमारा I S eight seventy five part two, okay, वो हमारे कोड का नाम है। तो उससे आप यहाँ पे इम्पोज लोड की वैल्यू लेते हो। हमारा जो स्लैब है उसको मैं रेसिडेंशियल बिल्डिंग के अकॉर्डिंग डिजाइन कर लेता हूँ। तो यूजुअली यहाँ पे कितना होता है लोड, वो हो जाता है two kilonewton per metre square residential building के केस में, अगर बिल्डिंग छोटा है तो, ठीक है, यानी कि आप उसमें टू हंड्रेड पर्सन से कम रह रहे हैं तो वो एक नॉर्मल बिल्डिंग हो जाता है, वहाँ पे ये लोड काफी है। उसके बाद आ जाता है ग्रेड ऑफ कॉन्क्रीट। तो ग्रेड ऑफ कॉन्क्रीट के लिए मैंने यहाँ पे अलग अलग सेक्शंस बनाए हुए हैं। तो मैं मिनिमम ग्रेड ऑफ कॉन्क्रीट लेके चलता हूँ कि एम फिफ्टीन, जैसे कि मेरे आरसीडीसी में है तो पहले होता था कि एम ट्वेंटी, एम फिफ्टीन सब कुछ रहता था, लेकिन अभी मिनिमम जो ग्रेड ऑफ कॉन्क्रीट है आरसीडीसी में वो हमारा एम ट्वेंटी का हो गया है। तो इसीलिए मुझे ये शीट भी बनानी पड़ेगी, कहीं मान लो कि भाई एम फिफ्टीन ग्रेड का ही कॉन्क्रीट अगर मुझे देना पड़ रहा हो तो उसके बेसिस पे अगर मुझे स्लैब डिजाइन करना हो तो कैसे करूंगा। तो यहाँ पे मैंने ग्रेड ऑफ कॉन्क्रीट को एम फिफ्टीन कर दिया है। अदरवाइज आरसीडीसी से भी आप स्लैब डिजाइन कर सकते हो, और किस तरीके से किया जाता है वो मेरे चैनल पे ऑलरेडी अवेलेबल है, तो आप वहां से भी जाके देख सकते हो। ग्रेड ऑफ स्टील जो बुक में हम लोग देखते हैं वो F E four one five का है, लेकिन एक्चुअली अगर लाइफ में देखेंगे तो लाइफ में क्या होता है कि अभी F E four one five जो है वो बंद हो गया है, अभी मिनिमम जो है वो एफ ई फाइव हंड्रेड का है। तो जैसे ही मैंने एफ ई फाइव हंड्रेड को चूज किया, यहाँ पे ऑटोमेटिकली मेरा वैल्यू चेंज होके five hundred kilo newton per metre square हो गया, यानी कि इसके जो वैल्यू है वो रिस्पेक्टिव वैल्यूज यहाँ पे चेंज हो जाते हैं। तो excel sheet को मैंने ही जितना इफेक्टिवली हो सकता है वो मैंने बनाया है। अगर कुछ होगा तो ये मेरा फर्स्ट ट्रायल है, तो यहाँ पे मैं इसको चेंज करके सही भी कर दूंगा। अभी आ जाते हैं थंब रूल पे। तो थंब रूल क्या कहता है कि ओवरऑल डेप्थ हम लोग का क्या होता है, शॉर्टर स्पैन बाई 25। तो शॉर्टर स्पैन बाई 25 हमारा आ जाता है 140, यानी कि 3500 बाई 25 करेंगे तो हमारे पास जो वैल्यू आएगा 140। तो आप इसके ओवरऑल डेप्थ को कंसीडर करना चाहते हो तो इससे वैल्यू से थोड़ा ज्यादा ही रखेंगे, आप 140 भी ले सकते हो, लेकिन प्रैक्टिकली हम लोग 140 का स्लैब बनाते नहीं। होता है हमारे पास इंचेज में काम, तो क्या होता है कि चार इंच का बना, साढ़े चार इंच का बना, पांच इंच का बना, तो इसलिए मैंने यहाँ पे ओवरऑल डेप्थ को 150 कर लिया है और कंसीडर कर रहा हूँ कि मेरा जो स्लैब का डेप्थ है वो लाइक सिक्स इंच का यहाँ पे हो रहा है। ओके, क्योंकि स्लैब का स्पैन भी आप देख सकते हो कि बहुत बड़ा है, इतना बड़ा स्पैन यूजुअली आपको देखने को मिलेगा नहीं, क्योंकि अगर आप इसको कन्वर्ट करोगे फिट में तो कितना हो जाएगा, लेट से इसको चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो एम एम इन फिट, ओके। तो अगर ऐसा देखेंगे तो हमारे पास हो जाता है थर्टी फाइव हंड्रेड, इसका मतलब ग्यारह feet by seventy five hundred, seventy five hundred करेंगे तो कितना आ जाता है ट्वेंटी फोर फीट। तो इतना बड़ा स्पैन तो आपको मिले, देखने को मिलेगा नहीं। आप इसको मान लीजिए ग्यारह फीट क्या पाँच बाई दस भी हो जाएगा, पाँच बाई ग्यारह भी हो जाएगा, या तीन बाई ग्यारह हो जाएगा, तो बहुत बड़ा स्लैब हो गया। उतना उससे ज्यादा बड़ा आपको नॉर्मल रेसिडेंशियल बिल्डिंग्स में देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। तो आप चाहोगे तो इस लेंथ को चेंज करके उसको कम भी कर सकते हो, आपका जो भी लेंथ आ रहा है आपके उसमें तो आप वो कर सकते हो। लेट से मैं इसको कर ले रहा हूँ two metre, okay, two metres by यहाँ पे कर लेते हैं four point five metre, okay, that means कि forty five hundred M M, okay. तो इसको अगर हम लोग करेंगे तो कितना हो जाएगा, टू मीटर का वैल्यू हो जाता है six feet by forty five hundred, यानी कि फोर्टीन फीट। तो ये हो जाता है सिक्स बाई फोर्टीन फीट का स्लैब। तो ये लेके चलते हैं, ओके। उसके बाद इम्पोज लोड हमारा ये हो गया, ग्रेड ऑफ कॉन्क्रीट मैंने कम कर लिया है, एम ट्वेंटी मैंने बुक में था, यहाँ पे मैंने एम फिफ्टीन कर लिया है, क्योंकि प्रैक्टिकली एम फिफ्टीन से कम आप नहीं जाते हो और एम फिफ्टीन स्टैंडर्ड है। बाकी अगर आपका क्लाइंट जो है वो लाइक कैपेबल है तो आपको M twenty grade of concrete जो है वो यूज किया जाता है, लेकिन एम फिफ्टीन से कम आपको नहीं जाना है। तो एम फिफ्टीन हम लोग मिनिमम लेके चलते हैं। और मिनिमम ग्रेड ऑफ स्टील जो अवेलेबल है वो एफ ई फाइव हंड्रेड का है। कुछ कुछ जगहों पे आपको देखने को मिलेगा कि जो ग्रेड ऑफ स्टील है एफ ई फाइव फिफ्टी का भी होता है, लेकिन हमारे यहाँ पे पटना में एफ ई फाइव हंड्रेड का स्टील अभी मिल रहा है, तो हम लोग F E five hundred use कर रहे हैं। अभी आपको दिख रहा है कि यहाँ पे overall depth of the slab कितना है, वो आ जाता है थंब रूल के अकॉर्डिंग एटी का, यानी कि अब हम लोग को हमें इतना बड़ा स्पैन में डेप्थ देने का जरूरत नहीं है, यानी कि पहले सिक्स इंचेस का हो रहा था, अभी जैसा आपने देखा कि स्लैब का जैसे साइज कम हुआ उसका डेप्थ कम हो जाता है, ठीक है, क्योंकि रेशियो तो उसी हिसाब से आना है। तो अभी आप यहाँ पे चाहो तो चार इंच का स्लैब भी कास्ट कर सकते हो। बाकी अगर फेल होगा तो इसको हम लोग बढ़ाएंगे, फिलहाल के लिए हम इसको हंड्रेड एम एम कर लेते हैं। उसके बाद क्लियर कवर, क्लियर कवर हम लोगों ने लिया है ट्वेंटी एम एम का। आपको यहाँ पे कोड भी देखने को मिलता है कि अलग अलग एक्सपोजर कंडीशन के हिसाब से आपका क्लियर कवर चेंज होता है। जैसे कि आप देख सकते हो कि माइल्ड एक्सपोजर कंडीशन है तो ट्वेंटी एम एम का होता है, मॉडरेट होता है तो थर्टी एम एम का, सीवियर होता है फोर्टी फाइव, वेरी सीवियर तो फिफ्टी, एक्सट्रीम होता है तो सेवेंटी फाइव। ये आपको I S four fifty six के टेबल नंबर सिक्सटीन में मिल जाता है। और यहाँ पे आपको एक ये भी देखने को मिलेगा कि अगर आप मेन रेनफोर्समेंट ट्वेल्व एम एम का यूज कर रहे हो तो माइल्ड एक्सपोजर के लिए नॉमिनल कवर जो है वो रिड्यूस करके आप फाइव एम एम का भी कर सकते हो। लेकिन यूजुअली आपको जो कवर ब्लॉक मिलता है वो कवर ब्लॉक में आपका मिनिमम जो थिकनेस होता है या मिनिमम कवर जो प्रोवाइड करता है वो हो जाता है आपका ट्वेंटी एम एम का। तो हम लोग ट्वेंटी एम एम का ही लेके चलेंगे क्योंकि प्रैक्टिकल रहना है ना इन लाइफ में। अभी बुक में तो बहुत कुछ है लेकिन हम लोग को जितना प्रैक्टिकली चीजों को सोचना है वही करेंगे यहाँ पे, ओके।
उसके बाद जो यहाँ पे बार है वो 12 mm डाया के ऊपर जब होता है तब हम लोग जाके उसको रिड्यूस कर सकते हैं। लेकिन स्लैब में आपने देखा होगा कि बार्स जो यूज होते हैं वो जनरली यूज होते हैं 10 mm के, हालाँकि 8 mm पे भी काफी कुछ हो जाता है, यानी कि आपको बहुत जगह पे 8 mm पे भी पास हो जाएगा, लेकिन इन जनरल 10 mm का बार जो है हम लोग यूज करते हैं। तो यहाँ पे मैं 10 mm का बार लेके चल रहा हूँ। आपका 8 mm का भी करना चाहो ट्राई तो आप यहाँ पे स्विच करके 8 mm पे भी कर सकते हो। और मैक्सिमम जो मैंने अभी तक देखा है वहाँ पे 12 mm का बार ही देखा है, तो यहाँ पे 12 mm के लिए भी मैंने स्लॉट बनाया हुआ है। ओके, आप चाहो तो इसको एडिट करके आगे जाके और भी बना सकते हो। अगर आपको excel sheet चाहिए तो आप मुझे कमेंट में बता देना, या फिर मैं लास्ट में बता दूँगा कि excel sheet आपको कैसे मिल सकती है। देन आ जाते हैं इफेक्टिव डेप्थ पे। तो डेप्थ के लिए क्या होता है कि डी यानी कि overall depth minus clear cover minus dia of bar by two, यानी कि यहाँ पे अगर 10 mm का बार लिया है तो उसमें से 5 mm यहाँ पे होगा, तो ये हो जाएगा डी। ओवरऑल डेप्थ हम लोगों ने कितना कंसिडर किया, 100 mm का कंसिडर किया। 100 mm क्यों किया, क्योंकि मेरा जो थंब रूल से आ रहा था वो था 80 mm का, तो मैंने बना लिया भाई इसको 100 mm। अब मैं इसको क्या कर लेता हूँ कि अभी जो शीट यूज हो ही रहा है तो मैं इसको थोड़ा सा मॉडिफाई भी कर देता हूँ और मैं इसको थोड़ा कलर कर दूँगा कि किस किस शीट में मुझे जो है वो कलर को चेंज करना पड़ सकता है, यानी कि कहाँ कहाँ पे मुझे ऑटोमेटिकली चीजों को फिल करना है। तो जैसे कि ये जो वैल्यू है यहाँ पे मैं चेंज करूँगा तो इसको मैं कर लेता हूँ ब्लू से, ओके, यानी कि ये आपको चेंज करना है, बाकी सब कुछ आपका ऑटोमेटिकली कैलकुलेट होके आ जाएगा। आप लाइव लोड को सिचुएशन के हिसाब से चेंज कर सकते हो। उसके बाद आप जो ग्रेड है इसको भी आप चाहो तो चेंज कर सकते हो, ठीक है, इसको आप चेंज करना चाहो तो आप ये करिए, ठीक है, कि आपको कौन सा स्टील का ग्रेड लेना है, आपको कौन सा कंक्रीट का ग्रेड लेना है, ये सब वैल्यूज आप चेंज करोगे। यहाँ पे ओवरऑल डेप्थ में कैलकुलेशन में कोई चेंज नहीं करना है, हाँ इससे ज्यादा डेप्थ आपको देना है, तो इसलिए आप ये वैल्यू जो है वो अपने हिसाब से रख सकते हो। तो कोई राउंड फिगर रखिएगा, ऐसे नहीं कि 80 का 90 कर दीजिएगा, ऐसा करिएगा कि 4 इंच है तो 100 mm रखा, साढ़े चार इंच है तो 114 रखा, और अगर 5 इंच है तो 125 रखा, 6 इंच है तो 150 का रखा। तो इस तरीके के वैल्यूज लीजिएगा तो आपका कैलकुलेशन इजी रहेगा। हालाँकि आप जो भी कैलकुलेशन करोगे excel sheet है तो यहाँ पे तो ऑटोमेटिकली कैलकुलेट होकर आएगा ही। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि जैसे ही मेरा 100 mm हो गया तो इफेक्टिव डेप्थ हो गया मेरा 75 mm का। और अभी आ जाते हैं कि विड्थ, विड्थ जो है वो हमारा कंसीडर होकर कितना हो जाता है। अच्छा, ये जो है ये बेकार में यहाँ पे बना हुआ है, इसको मैं हटा देता हूँ। विड्थ जो है वो बी होता है और ये हम लोग को 1 मीटर का लेके चलते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे 1000 mm लिखा हुआ है। ओके, देन आ जाता है इफेक्टिव स्पैन। तो इफेक्टिव स्पैन के लिए भी हमारे पास कोडल प्रोविजन है। कोडल प्रोविजन क्या है कि सिंपली सपोर्टेड बीम होगा। तो यहाँ पे आप देखोगे कि effective span of the member Effective span of the member is not built integrally with the its support shall be taken as a clear span plus the effective depth of the slab or beam or center to center of support whichever is less. तो यानी कि क्या कहने का मतलब है कि अगर आपका जो इफेक्टिव स्पैन है वो इंटीग्रली नहीं बना है, तो सपोर्ट पे ऐसे इंटीग्रेट नहीं किया गया, एक साथ सब कुछ नहीं हो रहा है, तो वहां पे आप कैसे लोगे? यहाँ पे लिया जाता है कि आपका जो स्लैब का थिकनेस है, ये इफेक्टिव डेप्थ है, वो plus clear span. Clear span का मतलब क्या हो गया, ठीक है, वो हम लोग थोड़ा सा समझ लेते हैं, क्योंकि जब तक हम लोग मैनुअली सब कुछ को नहीं समझेंगे ना तब तक ये सब वैल्यू डाटा तो कर ही सकते हैं, वो तो काफी इजी है। जैसे सपोज यहाँ पे मैं आपके लिए ड्रॉ कर देता हूँ कि ये हमारा सपोज एक स्लैब है और ये सपोर्टेड है, सिंपली सपोर्टेड है, मतलब चारों तरफ से सपोर्टेड है, राइट। तो चारों तरफ से सपोर्टेड है भाई, तो यहाँ से एक बीम होगा ऐसे, एक बीम का सपोर्ट होगा, इधर भी एक बीम का सपोर्ट होगा, उसके बाद एक बीम का सपोर्ट ऐसे होगा और एक बीम का सपोर्ट ऐसे होगा। तो इसमें क्या होता है कि आपका जो क्लियर है, क्लियर स्पैन का मतलब हो गया ये पोर्शन, ये आपका क्लियर स्पैन यानी कि आपका बीम से इंटीग्रेटेड नहीं है, वो अलग से जो है वो हमारा क्लियर स्पैन हो जाता है। इस डायरेक्शन में हो गया, ये हो गया क्लियर स्पैन। तो क्लियर स्पैन प्लस हम लोग क्या करते हैं, depth of effective depth of slab. तो इफेक्टिव डेप्थ यहाँ पे हमारा कितना निकल के आ रहा है, ये हमारा यहाँ पे इफेक्टिव डेप्थ निकल के आ रहा है 75 mm का। यहाँ पे आप देख सकते हो कि 75 mm का हमारा इफेक्टिव डेप्थ है। ओके, देन हो जाता है कि हमारा दूसरा कंडीशन क्या कहता है, दूसरा कंडीशन कहता है कि इफेक्टिव डेप्थ ऑफ स्लैब और बीम और सेंटर टू सेंटर सपोर्ट। तो सेंटर टू सेंटर सपोर्ट करेंगे तो कैसे हो जाएगा, यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा कलर का चेंज कर लेता हूँ और सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस को निकालते हैं। ओके, तो सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस मतलब ये यहाँ से ऐसा सेंटर टू सेंटर हो जाएगा, यानी कि अगर आपका बीम जो है वो कुछ इस तरीके से रहता है तो इसका सेंटर कहाँ पे होगा, ऐसा होगा सेंटर इसका, ऐसा ही होगा ना। उसके बाद इस बीम का सेंटर कहाँ है, यहाँ पे। ओके, तो इस तरीके से सेंटर है, तो हम लोग सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस भी ले सकते हैं। तो एक सपोज आपका ये सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस हो गया, then clear span plus effective depth of slab हो गया, और फिर हो गया इफेक्टिव डेप्थ ऑफ बीम। अगर इसको हम लोग कैलकुलेशन में करने जाएं तो क्या हो सकता है, अभी हमारे पास क्या है, थर्टी फाइव हंड्रेड है हमारा, सॉरी टू थाउजेंड है यहाँ पे हमारा शॉर्टर स्पैन। ओके, तो टू थाउजेंड प्लस इफेक्टिव डेप्थ कितना है, सेवेंटी फाइव, तो हम लोगों ने सेवेंटी फाइव पकड़ लिया, तो ये हो गया वैल्यू भाई टू जीरो सेवन फाइव एम एम का। देन आ जाता है कि टू थाउजेंड तो रहेगा, उसके बाद सपोज आपका जो बीम है वो टू फिफ्टी एम एम का है, तो सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस वाला लिंक, सॉरी टू फिफ्टी एम एम का है तो, और उसका डेप्थ भी टू फिफ्टी एम एम का है, तो उसको अगर आप पकड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, वन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। ठीक है, सॉरी डेप्थ को ऐड करना है ना, इफेक्टिव डेप्थ, तो डेप्थ इफेक्टिव डेप्थ मान लीजिए आपका टू फिफ्टी माइनस ट्वेंटी फाइव हो जाता है, तो टू ट्वेंटी फाइव का इफेक्टिव डेप्थ होगा, तो आपको यहाँ पे टू ट्वेंटी फाइव कर देना है। तो ये वैल्यू कितना हो जाता है, ये हो जाता है अपना Two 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 five. Okay, ये एम एम हो गया। देन आ जाता है आपका effective sorry centre to centre distance of support. तो 250 का आपका मान लो विड्थ है तो वो कितना हो जाएगा सेंटर टू सेंटर करने के लिए, तो 125 इधर से हो गया, फिर उसके बाद 2000 हो गया जो आपका क्लियर स्पैन है, देन हमारा 125 हो गया, तो ये टोटल निकल के आ जाएगा 22250। अब इसमें से मिनिमम वैल्यू जो है ना वही हम लोग का यहाँ पे इफेक्टिव स्पैन में कैलकुलेट होता है। ओके, तो यहाँ पे मिनिमम क्या है 2075, यही हमारा मिनिमम है, राइट। तो इसी के बेसिस पे हम लोग को कैलकुलेशन करना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और इन ड्राइंग्स कर देते हैं क्लियर। अभी आइए देखिए, तो हमारे पास मिनिमम क्या है 2075, तो 2075, और हमेशा इसी केस में होता है कि इफेक्टिव स्पैन का मतलब हो जाता है आपका कि क्लियर डिस्टेंस, यानी कि आपका जो लिखा हुआ है यहाँ पे clear span of slab plus effective depth of slab, ठीक है, वही आपका मिनिमम हमेशा आता है जितना भी मैंने अभी तक प्रैक्टिकली किया है। बाकी अगर ऐसा कुछ अलग केस आ जाता है तो आपको पता है कि किस तरीके से काम करना है, राइट। तो आप उसके बेसिस पे यहाँ पे इफेक्टिव स्पैन को कैलकुलेट कर लोगे। अगर नहीं है, सिंपल केसेज है, तो वहां पे आपको ऑटोमेटिकली कैलकुलेट होके आ जाएगा, कन्वर्ट होके भी आ जाएगा, कोई इशू नहीं है वहां पे। देन आ जाता है हमारा डेड लोड का। तो डेड लोड जो है वो हमारे पास ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो जाता है, डेड लोड का फॉर्मूला है अपना, उसके बेसिस पे ऑटोमेटिकली यहाँ पे कैलकुलेशन हो जाता है। बी फिफ्टीन, जैसे कि बी फिफ्टीन को देखिए, बी फिफ्टीन क्या है हमारे पास, ये डेप्थ ऑफ स्लैब हो जाता है, depth of slab divide by thousand into one into twenty five, ठीक है। उसको हम लोग कंक्रीट के बेसिस पे कर लेते हैं तो किलो न्यूटन पर मीटर में हमारे पास आंसर आ जाता है। ओके, फॉर्मूला क्या है, overall depth into width, width का वैल्यू हम लोग का वन थाउजेंड का है, ओवरऑल डेप्थ जो है वो भी हम लोगों ने यहाँ पे दिया हुआ है हंड्रेड एम एम का। उसके बाद यूनिट वेट ऑफ कंक्रीट, ये आपको मल्टीप्लाई कर देना है। लाइव लोड, आपने यहाँ पे लाइव लोड को जो भी वैल्यू फिल किया होगा, टू किलो न्यूटन किया है तो वो टू किलो न्यूटन यहाँ पे आ गया है। ओके, तो ये हमारा लाइव लोड हो गया। तो टोटल लोड क्या हो जाता है वो हमारा निकल के आ गया। उसके बाद मान लीजिए कि आपके पास अगर पार्टीशन वॉल वगैरह के लोड आते हैं स्लैब पे, ठीक है, या फिर फिलिंग का लोड आता है, तो वो सब यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको जो भी यहाँ पे लोड ऐड करना है आप यहाँ से सिंपली ऐड करिए, कोई इशू नहीं है। यहाँ पे आप प्लस करके वो वैल्यू को ऐड कर दें। उसके बाद आ जाता है हम लोग का लाइव लोड, ठीक है। जैसे कि लेट से अगर आप फिलिंग का लोड ऐड करना चाहते हो तो फिलिंग का लोड तो होता है पॉइंट जीरो पॉइंट फाइव का, लेकिन आप हायर वैल्यू लेने के लिए यहाँ पे इसको कर लीजिए वन। ओके, फिलिंग का लोड कर देते हैं वन, तो ये आपका डेड लोड में ही आता है, तो मैं इसको चेंज करके यहाँ पे वन कर देता हूँ, तो ये थ्री पॉइंट फाइव का आ गया। उसके बाद आ गया हमारे पास लाइव लोड। अब इन दोनों के लोड का समेशन क्या हो जाएगा, 5.5 जो टोटल लोड हो गया। डिजाइन लोड क्या होता है, फैक्टर ऑफ सेफ्टी से मल्टीप्लाई कर देना है, तो ये हमारा 8.25 का डिजाइन लोड हो गया। उसके बाद आ जाता है फैक्टर्ड मोमेंट, जिसका फॉर्मूला होता है W L square by eight. तो यह हम लोग का कैलकुलेट होकर ऑटोमेटिकली आ जाएगा टू पॉइंट फोर फोर, ठीक है। तो अभी भी आपको कुछ भी चेंज नहीं करना है शीट में, आप सिंपली वैल्यू जो एंटर करोगे तो यहाँ पे कोई वैल्यू को अलग से देने की जरूरत नहीं है, आप जो भी वैल्यू चेंज करना चाहते हो करोगे। अगर आपको डेड लोड में कुछ वैल्यूज को चेंज वगैरह करना होगा तो आप यहाँ से कर सकते हो। इसको मैं पार्शियली एक अलग कलर का दे देता हूँ कि हल्का सा अगर आपको चेंज करना हो तो कर सकते हैं, अदरवाइज यूजुअली इसको चेंज नहीं करना पड़ेगा। तो आपका डेड लोड हो गया, फैक्टर्ड मोमेंट हो गया, ये सब कैलकुलेट होके आ गया। देन आ जाता है इफेक्टिव डेप्थ रिक्वायर्ड। तो ये एक स्टेप फॉरवर्ड होता है कि आपने एक ओवरऑल डेप्थ को अज्यूम कर लिया अपने थंब रूल के बेसिस पे, उसके बेसिस पे आपने इफेक्टिव डेप्थ को कैलकुलेट कर लिया। अब ये भी तो पता करना होगा ना कि इफेक्टिव डेप्थ चाहिए कितना। तो क्योंकि आपने यहाँ पे यूज किया है एफ ई फाइव हंड्रेड का, तो उसके बेसिस पे एक्सयू मैक्स बाई डी कितना हो जा रहा है, वो आ जाएगा हमारा लाइक uh, अगर आपका एफ ई फोर वन फाइव होता है तो उसका वैल्यू हो जाता है F E four one five या एफ ई टू फिफ्टी, यानी कि माइल्ड स्टील्स जो होते हैं उसके लिए हमारे पास हो जाता है जीरो पॉइंट फोर एट का वैल्यू। आप क्योंकि आपने हाई ग्रेड स्टील या high high yield steel use कर रहे हो तो उसका वैल्यू हो जाता है जीरो पॉइंट फोर सिक्स। ये वैल्यू कहाँ से आई है तो उसके लिए समझिए, यहाँ पे हमारे पास कोडल प्रोविजन है। ओके, कोडल प्रोविजन को देखते हैं। यहाँ पे क्या लिखा है, the limiting value of the depth of the natural axis from the different grades of steel based on the assumption of in 38.1 R H follows. तो यहाँ पे दिया गया है कि एफ वाई अगर 250 का होगा तो 0.53 लेंगे, एक्सयू मैक्स बाई डी का वैल्यू। 415 का होगा तो 0.48 लेंगे, 500 का होगा तो 0.46 लेंगे, इससे हायर वैल्यू होगा तो भी 0.46 लेंगे, ठीक है। तो ये सब जो है हम लोग को यहाँ से वैल्यू मिल जाता है, उसके वैल्यू के बेसिस पे यहाँ पे आ गया कि इफ 500 यूज किया है मैंने तो मेरा जो वैल्यू है वो 0.48 का आ जाता है। अगर आप एग्जाम देना चाहते हो, कॉलेज में हो, तो ये वैल्यू आपका 0.48 होगा। और वो कैसे होगा, आप मान लो यहाँ से चेंज करके इसको कर देते हो एफ फोर वन फाइव, तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली आपका वैल्यू जो है 0.46 कंसीडर हो जाएगा। अगर आपने यहाँ पे चेंज करके इसको कर दिया एफ ई फाइव हंड्रेड या फिर उससे हायर, तो ये आ जाएगा 0.46 का वैल्यू, ठीक है। तो ये आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अदरवाइज अभी हम लोग को एफ ई फाइव हंड्रेड का ही यूज करना है या फिर उससे हायर ग्रेड का ही यूज करना है तो वैल्यू 0.46 ही रहेगा, तो इसमें भी कुछ चेंज वेंज करने की जरूरत नहीं है। आप इसको चाहो तो डायरेक्टली 0.46 भी रख सकते हो। तो इसके बेसिस पे डेप्थ रिक्वायर्ड का कैलकुलेशन होता है, वो डेप्थ रिक्वायर्ड का कैलकुलेशन करके हमारे पास रिक्वायर्ड डेप्थ कितना आ गया 47.07। हम लोगों ने प्रोवाइड कितना किया है इफेक्टिव डेप्थ, वो है 75 mm का। अब क्योंकि हम लोग का प्रोवाइडेड डेप्थ जो है इससे ज्यादा है तो ये चीज ओके है। ओके, देन आ जाते हैं AST for tensile strength for shorter span. तो शॉर्टर स्पैन के लिए हम लोगों को करना है, तो उसमें क्या करेंगे, शॉर्टर स्पैन मतलब क्या होता है, हमारा मेन बार जो होता है वो शॉर्टर स्पैन नहीं होता है, तो हम लोग उसको करते हैं।
तो यहाँ पे आप देखोगे कि रिक्वायर्ड एएसटी है वो हम लोग का कैलकुलेट होके आ गया, जो फॉर्मूला होता है एएसटी के कैलकुलेशन का वो हम लोग यहाँ पे करते हैं, ठीक है। वो आपका फॉर्मूला कहाँ से आता है, ये वैल्यू जो, सॉरी ये वाला जो है यहाँ से आपको एएसटी का कैलकुलेशन मिलता है इस फॉर्मूले के बेसिस पे, और उससे पहले जो आपका डेप्थ का कैलकुलेशन मिलता है, ये जो आपका डेप्थ रिक्वायर्ड का कैलकुलेशन है वो आपको इस फॉर्मूला से मिलता है। ये सब आपके I S codes में दिए गए हैं, उन्हीं फॉर्मूलाज को मैंने मॉडिफाई करके यहाँ पे लिखा है, जिसके बेसिस पे कैलकुलेट होकर ऑटोमेटिकली वैल्यू आते हैं। अदरवाइज आपको मैनुअल करेंगे तो हर बार अलग अलग डेप्थ के लिए, अलग अलग रेनफोर्समेंट के लिए आपको ये सारा चीज कैलकुलेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ से एएसटी और आपका डेप्थ निकल गया, तो उसमें भी आपको अलग से कुछ नहीं करना पड़ा है, आपको कोई भी कैलकुलेशन नहीं करना है, आपको सिंपली अपने excel sheet को फॉलो करना है। यहाँ पे कौन कौन सी चीजें चेंज होगी वो सारा कुछ मैं आपको बताते जाऊंगा। इफेक्टिव डेप्थ मैंने डायरेक्ट उसको लिंक किया हुआ है कि 75 mm है, तो यहाँ पे 75 mm है, आपको कुछ अलग से लिखने का जरूरत नहीं है। आपको बस ये देखना है कि ये वैल्यू जो है वो ओके आ रहा है कि नहीं आ रहा है, क्योंकि इसके लिए भी फॉर्मूला ऑलरेडी डाला हुआ है कि अगर ये वैल्यू इससे ज्यादा आ गया तो ये रीडिजाइन हो जाएगा, ठीक है। Then आ जाते हैं कि एएसटी फॉर टेंसाइल स्ट्रेंथ, तो टेंसाइल स्ट्रेंथ के लिए एएसटी यहाँ से कैलकुलेट हो जाएगा, ठीक है, और वो वैल्यू आ गई 145.5 mm स्क्वायर का। अभी हम लोग स्पेस स्पेसिंग का कैलकुलेशन करेंगे, ठीक है। तो स्पेसिंग कैलकुलेशन में क्या हो जाएगा, इसको भी थोड़ा सा हम लोग अलग दे देते हैं कैटेगरी में कलर, लेट से हल्का सा दे देते हैं येलो। Then spacing calculation में क्या होता है, अगर हम लोग टेन एम एम डाया का बार यूज कर रहे हैं तो आपको ये टेन एम एम डाया कैसे आ जाएगा, सिंपली यहाँ टेन एम एम लिख देना है, या फिर आप इसको चाहो तो मैं इसको लिंक भी कर देता हूँ, कौन सा है यहाँ पे कहीं मैंने बार का बनाया है क्या, कौन सा बार साइज देना है, नहीं शायद अभी तक मैंने इसको बार साइज को इन्फॉर्म करने के लिए नहीं दिया, तो हम लोग यहाँ पे टेन एम एम का बार रख ले रहे हैं, ओके। तो टेन एम एम का बार देंगे तो उसके हिसाब से ये क्रॉस सेक्शन एरिया कैलकुलेट कर लेगा। आप यहाँ पे जो भी चीज वैल्यू चेंज करोगे, लेट से आप यहाँ पे एट रखोगे तो आपका एट एम एम के हिसाब से कैलकुलेशन हो जाएगा। आप यहाँ देख सकते हो कि स्पेसिंग चेंज हो रहा है, वन फिफ्टी का हो जा रहा है, टेन का दोगे तो सॉरी ये आपका जो स्पेसिंग है वो फाइव थर्टी नाइन, ये स्पेसिंग चेंज होगा आपका। अभी एट करेंगे तो ये स्पेसिंग जो है और कम जाएगा, थ्री फोर्टी फाइव हो जा रहा है। सिक्स करोगे तो उसके हिसाब से और भी कम हो जाएगा, वन नाइनटी फोर का हो जा रहा है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे स्टैंडर्ड टेन एम एम लेके चलते हैं, <coughs> ओके। तो टेन एम एम का बार लेके चलेंगे, आप एट एम एम करोगे तो उसके हिसाब से दे देगा। अब एक जनरल कंसेप्शन है हमारे पास <clears throat> कि रेशियो जो है वो हम लोग लेते हैं कि पाँच सात का लेते हैं, फाइव इंचेस पे हम लोग मेन बार देते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन बार सेवन इंचेस पे देते हैं। अगर हमारा ये जो स्पेसिंग है इतना कम आ गया कि फाइव इंचेस में नहीं दे पाए तो आप उसको वो भी कर सकते हो। फिलहाल के लिए मैं इसको 150 और लाइक टू हंड्रेड का लेके चलता हूँ, सिक्स एट पे मैं देता हूँ यूजुअली, तो मैंने इसलिए वो चेंज किया है। तो इस स्लैब में तो 150 पास हो जा रहा है, ठीक है, क्योंकि 539 का स्पेसिंग चाहिए हम लोग को टेन एम का बार यूज करने पे, लेकिन मैं दे रहा हूँ 150 का, तो बहुत कम स्पेसिंग कर दिया, यानी कि अभी मेरा जो सेफ है वो बिल्कुल स्लैब जो है वो बिल्कुल सेफ हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद आ जाते हैं कि स्पेसिंग का कंसिडरेशन किस तरीके से करना है। तो यहाँ पे तो कैलकुलेटेड स्पेसिंग है 150 का, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि इसके भी कंडीशंस हैं, कंडीशंस के लिए भी IS code में प्रोविजन होगा आपके पास। कंडीशन का प्रोविजन कहाँ गया, इसमें लिखा होता है कि आपको कौन सा लेना है। जस्ट अ मोमेंट, मैं चेक कर लेता हूँ उसको, मैंने अगर उसको यहाँ पे दिया है तो हाँ, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि slabs the horizontal distance between the parallel main reinforcement bars shall not be more than three times the effective depth of the solid slab or 300 mm whichever is smaller. Okay, तो ये बोलता है कि आपका 3D यानी कि 3 into effective depth, यानी कि यहाँ पे आ रहा है 75 into 3 225, उसके बाद 300 mm, 300 हो गया, कैलकुलेटेड स्पेसिंग है 150 का। इन सब में से जो सबसे कम रहेगा ना वो हम लोग वैल्यू देंगे। ओके, तो ऊपर के दो हम लोग का क्लॉज में लिखा हुआ है कि इससे कम तो आ, नहीं होना चाहिए, इसमें से जो मिनिमम होगा स्पेसिंग वो देंगे, सॉरी इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए, मिनिमम स्पेसिंग हम लोग देंगे। तो हम लोग दे कितना रहे, 225 या 300 में से जो मिनिमम होगा वो देना होता है। तो मिनिमम हो गया 225, लेकिन कैलकुलेटेड स्पेसिंग हम लोग का 539 का आ रहा है और मैं दे रहा हूँ 150 का। क्यों दे रहा हूँ 150 का? क्योंकि प्रैक्टिकली हम लोग उतना ही देते हैं, उससे ज्यादा का देते नहीं है स्पेसिंग, ठीक है। तो अगर 10 एम का बार यूज कर रहे हैं तो एट एम पे हो सकता है कम हो जाए, अलग अलग स्लैब्स के लिए अलग अलग कंसिडरेशन निकल के आएंगी। फिर फिर आ गया कि हमारे पास कैलकुलेटेड स्पेसिंग 150 mm का है। तो जैसे ही आप ये सारी चीजें लिख लोगे ना, तो ये 10 mm का हो गया, ये 150 mm का हो गया, तो आपके हिसाब से यहाँ पे दे देगा कि आपको प्रोवाइड क्या करना है। तो provide 10 mm dia bar at 150 mm centre to centre. Okay, अगर आप यहाँ पे कर दोगे 8 तो वो ये लिख देगा प्रोवाइड 8 mm डाया बार। आप इसको 150 के जगह आप कर लोगे हंड्रेड, तो 100 लिख देगा, ठीक है। इसको आप कर लोगे 200, तो आपको ये वैल्यू जो है वो 200 हो जाएगा, ऑटोमेटिकली चेंज होकर सब कुछ आ जाता है, यानी कि आपको शीट में ज्यादा कुछ मेहनत करनी नहीं है, ठीक है। आपको बस ये चीज ध्यान रखना है। तो 150 का मेन बार में स्पेसिंग देते हैं, मिनिमम हम लोग लेके चलते हैं जो जनरल कंसिडरेशन है उसके बेसिस में, अदरवाइज हमारा सेफ तो ऐसे भी हो जाता है, ठीक है, क्योंकि ये छोटा स्लैब हो गया। देन आ जाते हैं कि हमारे पास डिस्ट्रीब्यूशन स्टील जो है वो लॉन्गर डायरेक्शन में कितना होगा। तो बार साइज जो बुक में लिया गया था एग्जांपल उसमें सिक्स एम एम का था, लेकिन जनरली हम लोग सिक्स एम एम का बार यूज नहीं करते हैं, मिनिमम जो बार यूज करते हैं वो होता है हमारे पास एट एम एम का। तो मैं यहाँ पे एट एम एम कर लेता हूँ, उसके बेसिस पे सारा कुछ करके यहाँ पे कैलकुलेट होकर स्पेसिंग आ गया थ्री थर्टी फाइव का। अगर आप टेन एम एम का करना चाहते हो तो आप टेन भी चेक करके देख सकते हो, ये सिक्स फोर्टी फाइव का है, आप उसके बेसिस पे यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन स्टील का स्पेसिंग जो है वो दे सकते हो। तो मेन स्टील का स्पेसिंग आप चाहो तो और कम कर लो, फाइव इंचेस करना चाहो तो वन ट्वेंटी फाइव पे कर लो, ठीक है। अगर आप इसको उस सिक्स इंच पे करना चाहोगे तो भी सेफ ही है। और डिस्ट्रीब्यूशन स्टील यहाँ पे आपको दे रहा है कि स्पेसिंग कितना है, सिक्स फिफ्टी फोर का है, तो सिक्स फिफ्टी फोर का स्पेसिंग ना देके आप इसको कर लो, जैसे इनिशियली सिक्स हंड्रेड का था तो यहाँ पे आ रहा सिक्स का था। अभी हम लोग को क्या चाहिए, हम लोग को प्रोवाइड करना है लेट से मिनिमम हम लोग एट एम एम बार का डाया बार का कर रहे हैं, तो स्पेसिंग वन ट्वेंटी फाइव नहीं, डिस्ट्रीब्यूशन का स्पेसिंग थोड़ा बढ़ा लेते हैं, जैसे वो अगर वन फिफ्टी लेने तो यहाँ पे टू हंड्रेड ले लें, ठीक है। ये हम लोग को बस ये होना चाहिए कि ये जो रिक्वायर्ड स्पेसिंग है जो हमारे पास कितना है थ्री थर्टी फाइव, इससे ये वैल्यू कम रख सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग को बस खुद से देखना होता है कि ये थ्री थर्टी फाइव आ रहा है भाई, तो हम लोग को कितना करना है टू हंड्रेड, इससे कम रखना है, तो हम लोग टू हंड्रेड दे देंगे, यानी कि सिक्स बाई एट पे भी आपका काम हो जाएगा। तो हम लोगों ने क्या किया, provide ten M M dia bar at one fifty M M centre to centre, उसके बाद provide eight M M dia bar at the rate two hundred M M centre to centre. तो जनरली क्या होगा, आपको जितने भी excel शीट्स मिलेंगे उसमें बस इतना ही दिया होता है कि हम लोग को किस तरीके से कैलकुलेशन करना होता है, एंड फ्रैंकली स्पीकिंग वो काफी भी होता है, ठीक है, क्योंकि अगर यहाँ पे पास हो जाता है तो आगे जाके फेल होने के चांसेस कम ही होते हैं। बट स्टिल जब मैं बना ही रहा था excel sheet तो मैंने सोचा कि कंप्लीट ही बना दूं और देख लेते हैं कि ये चीज शेयर में या फिर डिफ्लेक्शन में भी पास हो रही है या नहीं, ठीक है। तो वो भी मैं आपको समझा देता हूँ। तो देखिए आपका फैक्टर्ड शेयर फोर्स कितना होता है, तो वो आपका कैलकुलेट होके आ जाएगा, जो भी कैलकुलेशंस के होते हैं उसके बेसिस पे आपका नॉमिनल स्ट्रेस आ जाता है, then आपका परसेंटेज एएसटी, ये सब कुछ कैलकुलेट होके ऑटोमेटिकली शीट में आ जाएगा, एंड then आ जाएगा आपका डिजाइन स्ट्रेंथ। तो डिजाइन स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट कितना है, zero point through, zero point three two eight, okay, ये हमारा आ गया। तो यहाँ पे डिजाइन शेयर स्ट्रेंथ जो है इसका I guess formula जो है वो थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया है। तो एनीवे हाँ, यहाँ पे हाँ ये किस बेसिस पे आता है वो भी देख लेते हैं। परसेंटेज एएसटी हमारे पास जीरो पॉइंट वन का है, तो आप लेस देन जीरो, हाँ यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है जीरो पॉइंट वन का है, तो आप यूज कर रहे हो एम ट्वेंटी फाइव का, ठीक है। Design shear strength of the concrete वो आपको दिख रहा है टाउसी, ठीक है। तो इस टेबल से आपको देखना है, तो यहाँ पे परसेंटेज आ रहा है आपका जीरो पॉइंट वन फाइव से कम, यानी hundred A S T by B D जो है वो आपका पॉइंट वन फाइव से कम है, तो उसमें आप पहला रो को ले लोगे, ले लोगे, ठीक है। तो क्या हो जाता है यहाँ पे एम फिफ्टीन के लिए जीरो पॉइंट टू एट है, तो आप इसको कर लोगे जीरो पॉइंट टू एट, ठीक है। ये हमारा हो गया डिजाइन शियर स्ट्रेस। और हम लोग का है नॉमिनल शियर स्ट्रेस। अभी जो है डिजाइन शियर स्ट्रेंथ जो है वो नॉमिनल शियर स्ट्रेस से ज्यादा है, तो क्या हो जाएगा, हेंस ओके, तो ये चीज ओके है, ओके। तो नॉमिनल हम लोगों ने कैलकुलेट किया अलग फॉर्मूले से, डिजाइन हम लोगों ने कहाँ से देखा, चार्ट से देखा। अगर आपके पास एक कुछ ऐसा वैल्यू आता है जैसे कि जीरो पॉइंट टू आ गया, तो आप इसको इंटरपोलेशन की हेल्प से काम कर सकते हो, ठीक है। तो वो सारी चीजें इंटरपोलेशन आई होप आपको आता होगा, क्योंकि इंटरपोलेशन का शीट में वैल्यू अप्लाई करके बनाना वो थोड़ा पॉसिबल नहीं था मेरे लिए।
अगर आपको फॉर्मूला आता है तो बता दीजिएगा, मैं उसको excel sheet में इंक्लूड कर दूंगा, बट, uh, ये जो है मैं मैनुअली ही करता हूँ। ये एक ऐसा स्टेप है जहाँ पे मुझे मैनुअल कैलकुलेशन करना पड़ेगा इंटरपोलेशन के हेल्प से। हालांकि क्योंकि यहाँ पे परसेंटेज ऑफ स्टील जो है वो कम था 0.15 से, इसलिए यहाँ पे हम लोग फर्स्ट रो पे सिंपली ले ले रहे हैं, तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अभी आ गया कि हमारा डिजाइन शियर स्ट्रेंथ जो है वो ग्रेटर है नॉमिनल शियर स्ट्रेस से, तो हमारा डिजाइन जो है वो ओके है। अब आ जाते हैं डिफ्लेक्शन चेक पे। तो डिफ्लेक्शन में आपको क्या करना है, फिर से परसेंटेज निकालना है hundred A S T by B D, तो ये आ गया 0.19 का वैल्यू। Then आ जाता है एफ एस को कैलकुलेट करते हैं, उसका वैल्यू आता है, मॉडिफिकेशन फैक्टर जो है वो हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो एफ एस, एफ एस का जो वैल्यू है वो यहाँ पे दिया रहता है 290 से स्टार्ट ही हो रहा है, यहाँ पे zero point sorry eighty point something आ ही रहा है, ठीक है। तो अगर आपने बुक का फॉर्मूला लिया होता है तो ये आ रहा था एक्चुअली 240, ठीक है। तो उसके हिसाब से मॉडिफिकेशन फैक्टर आ रहा था 1.55 का, और एनीवे ये पास हो जा रहा था, ठीक है। तो ये भी आपका पास हो जाता है, तो आपको उतना ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। अगर आपका समवेयर इधर भी लाई कर रहा होगा, आप 1.55 का भी मॉडिफिकेशन फैक्टर लेके चलोगे तो वो भी उससे ज़्यादा तो आपका नॉर्मली बिल्डिंग्स में जाएगा नहीं, तो डिफ्लेक्शन चेक भी ये पा, पास हो जाएगा। अदरवाइज आपको क्या करना होगा, ये ग्राफ यूज करना होगा। ग्राफ कैसे यूज करना है वो आपको कॉलेज में सिखा दिया गया होगा, तो उसके लिए फिर से यहाँ पे आके टाइम पास करने का कोई मतलब नहीं है। उसके बाद आ जाते हैं सपोर्ट कंडीशंस। देखिए तो आपको यहाँ पे सपोर्ट कंडीशंस में ये देखना है कि बेसिक वैल्यू आपका स्पैन का क्या होगा। तो basic value of span to effective depth ratio जो होता है, अगर आपका स्पैन जो है वो 10 मीटर से कम होता है, जो कि हमारे केस में है, हमारे केस में कितना है 3.5 और 7.5, उसको हम लोगों ने और कम कर दिया, ये हो गया 2 और 4.5, यानी कि 10 मीटर से कम हो गया ना। तो इसलिए हम लोग ये जो रेशियो है उसको यूज कर सकते हैं। क्लॉज नंबर 23.2.1 में आप पढ़ लीजिएगा। तो यहाँ पे लिया है सिंपली सपोर्टेड के लिए क्या है, कंटिन्यूअस के लिए क्या है और कैंटिलीवर के लिए क्या है। तो उसके बेसिस पे यहाँ पे चेंज हो जाता है। सपोज आपका कैंटिलीवर होगा तो आप ऐसे कर दोगे तो वो यहाँ पे फेल हो जाएगा। उसके बाद अगर आपका कॉन्टिन्यूअस होगा तो भी पास हो जाएगा, और अगर यहाँ पे सिंपली सपोर्टेड था इसलिए ये भी पास हो गया, ठीक है। तो अगर आपका कोई चीज फेल हो जाता है तो आपको यहाँ पे दिख लेगा कि हाँ भाई आपको रीडिजाइन करना पड़ेगा हर चीज को, ठीक है। ये डिफ्लेक्शन में फेल हो जा रहा है, लेकिन हमारे केस में ये सिंपली सपोर्टेड तो ये यहाँ पे पास हो जा रहा है, ठीक है। तो उसके बेसिस पे ही हम लोग सारा चीज करते हैं, लेंथ बाय डी मैक्स और लेंथ बाय डी प्रोवाइडेड, यानी कि डेप्थ में फेल हो जाता है तो आपको डेप्थ को बढ़ाना पड़ेगा। अगर कैंटिलीवर है तो आपको ये चीज पास नहीं करेगा। जैसे कि लेट से अगर ये कैंटिलीवर होता तो एक्चुअली हम लोग को डेप्थ को काफी ज्यादा इंक्रीज करना पड़ता, तभी ये वैल्यू इसमें 31 से मतलब हो जाना चाहिए कि एल डी मैक्स जो है वो हमारा एल डी प्रोवाइडेड से ज्यादा रहे, ठीक है। यही हमारा लॉजिक है डिफ्लेक्शन के लिए।
चलिए, अभी आपको ये चीज समझ में आ गई होगी कि वन वे स्लैब का डिजाइन किस तरीके से किया जाता है, इसके कोड के हिसाब से कैसे कैसे काम होता है, वो सब कुछ आपको यहाँ पे बता दिया गया है। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई डाउट होगा तो आप उसको कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। और, अ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करने के बाद कमेंट में थोड़ा सा अप्रिशिएट कर दीजिएगा। That is all I want from you. And अगर आपको ये शीट चाहिए तो वो कैसे होगा, तो मैंने इस शीट का प्राइस डिसाइड किया है कि मैं इसको 99 रुपीज में दूंगा। तो अगर आपको ये शीट चाहिए तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, मेरा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड, uh, अगर लिखना हो तो मैं यहाँ पे भी लिख देता हूँ कि जो मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है वो है 8433248864, ठीक है। और, uh, मेरा नाम है इंजीनियर Om Shiv Raja Babu. आपको कोई भी training ज्वाइन करनी होगी तो आप वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। आ, मेरे चैनल तो आप जानते ही हैं कि हमारा चैनल जो है वो है Civil Raja। और, अ, अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, इसे दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो बिल्कुल कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसी बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। साथ ही साथ अगर आपको ये excel sheet चाहिए तो इसकी जो प्राइस है वो भी मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, वो हो जाएगी 99 INR। और, अ, कोई होगा तो प्लीज कमेंट जो भी क्वेश्चन होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you guys.